ये माना जाता है कि आध्यात्म उनके लिए है जिनकी उम्र 72 साल से ज्यादा है यहाँ थोड़े ही उम्मीदवार है क्योंकि आज आध्यात्म बेजान हो चुका है पर साथ ही इसे ये पता चलता है कि आध्यात्म को लेकर लोग कितने उलजे हुए है हमारे हिसाब से आध्यात्म उन बुढ़े लोगों के लिए है जो जीवन के दूसरे कोई भी पहलू जी नहीं पा रहे है यानि अगर कोई ठीक से खा नहीं सकता ठीक से जी नहीं सकता जब सिर हिलने लगे तब वो जाए और गुरू के पास बैठकर आध्यात्म सिखे साथ ही अगर कोई बहुत स्पिरिटिड होता है तो हम कहते हैं वो बहुत जीवन्त है याना तो अगर स्पिरिटिड होना जीवन्तता है तो स्पिरिच्वल लोगों में जबर्दस्ट जीवन्तता होनी चाहिए याना पर दुर भागे से इसकी प्रस्तुती इसका प्रचार और कई गलत उप्योगों की वज़े से इसे कुछ और माना जाने लगा है जो इंसान जीवन जी नहीं पाता उसे अक्सर आध्यात्मिक मान लिया जाता है जो खाना पचानी पाता वो वैसे भी नहीं खाएगा अगर कोई तीन दिन ना खाए तो उसे अध्यात्मिक मान लिया जाता है असल में अगर किसी का खान पान पहनावा और हैंसेन अच्छा नहीं है तो उसे अध्यात्मिक मानते हैं आम तोर पर लोग यही समझते हैं तो हमें आध्यात्मिकता शब्द छोड़ देना चाहिए आप सभी ये सोचना छोड़ दें कि मैं आध्यात्म के मार्क पर हूँ दुनिया में ऐसा कोई इंसान नहीं है जिसे जीवन में रुची नहीं हो अगर अभी जीवन अच्छा नहीं चल रहा हो तो वो कहता है मुझे रुची नहीं है पर अगर जीवन थोड़ा अच्छा हो जाए तो उसे रुची हो जाती है अगर चीज़ें बिगड़ जाए तो उसे रुची नहीं होगी पर कल थोड़ी आशा दिखने लगे जरा सी चीज़ें बहतर हुई नहीं कि अच्छानक उसकी रुची जाग जाएगी तो वैसे भी आपकी जिंदिगे में रुची तो है तो बहतर है आप इसमें पूरी तरह रुची लें और एकदम पूरी भागीदारी से जियें वरना जीवन दुखदाई होगा या तो पूरी तरह जीवन रहें वरना मर जाएं बीच में रहना दुखदाई है है की नहीं? ऐसा है की नहीं? क्या आपने लाब में में ड़क या कौकरूच काटा है? आपने से कितनों न किया है? आप जानते हैं की बीच वाली हालत दुखदाई होती है एक हिस्सा काम करे और दूसरा न करे ये बड़ा दुखदाई होता है तो आप पूरी तरह से जीवन्थ हो जाने के लिए जीवन के दुखदाई हो जाने का इंतजार मत कीजे आध्यात्मिक प्रक्रिया यानि आपके अंदर हर चीज बिलकुल जीवन्थ है आप न केवल शारिरिक आयाम बलकि जीवन के सभी आयामों में जीवन्थ हैं धदक रहे हैं अगर ऐसा नहीं हुआ तो ऐसे नहीं तो वैसे जीवन दुखता ही बन जाएगा अगर कुछ गलत नहों तब भी असल में जब सब कुछ ठीक हो तो जादा तकलीफ होगी न कि तब जब कुछ गलत हो क्योंकि अगर कुछ गलत होगा तो आप उससे ठीक करने के लिए जूजेंगे आप इसमें वैस्त रहेंगे अगर आपके जीवन में सब कुछ बिल्कुल ठीक हो तो आप और ज़ादा दुखी होते हैं उसकी तुलला मिं जब कुछ गलत हो क्या आपने कभी देखा है जब सब कुछ ठीक हो तो लोग ज़ादा दुखी रहते हैं कुछ कमी हो, तो कम से कम एक चुनोती होती है, आप उसे ठीक करना चाते हैं। अगर लोगों की जिंदगी में सब कुछ ठीक हो जाए, तो अधिकतर लोगों को मानसिक भीमारी हो जाएगी, सच में। उनकी जिंदगी का हर पहलू अगर ठीक करके दे दिया जाए, तो सत्तर असी प्रतिशत लोगों को मानसिक भीमारी हो जाएगी, अभी वो स्वस्थ इसलिए हैं क्योंकि वो किसी चीज़ के लिए संघर्श कर रहे हैं, उनके पास कोई उद्देश है, ये जीवन के प्रतिरु उर्ची कम तब होती है जब आपकी उर्जा कम हो जाए, तब ये महसूस होगा कि बस इतना काफी है, बस बस, पर थोड़ी सी उर्जा जगी नहीं कि फिर से उर्ची बढ़ जाती है, जब जीवन के कुछी हिससे जीवित हो और आप इसे बाहरी मदद के जुगार से ठीक करन है, ये बहुत दुखताई होता है, केवल आपका शरीर और मन का बस एक हिस्सा जिन्दा है, जदातर लोग बस ऐसे ही जी रहें, आध्यात्निक होना यानि आप में हर चीज जीवन्त है, एकदम जीवन्त, अब जीने या मर जाने का कोई चुनाव नहीं होता, क्या मैं जीऊ क्या मैं रहूं या ना रहूं, मैं रहूं या ना रहूं इसे बड़ा बुधिमानी का प्रश्न समझा जाता रहा है, मेरे लिए ये हमेशा सबसे मुर्खता पुन्ट सवाल है, जिसने जिन्दगी का स्वाध ही नहीं चखा है, जिसने सिर्फ विचारों में ही जीवन को जा तो आध्यात्मिक प्रक्रिया मरे हुए या मरते हुओं के लिए नहीं है ये जीवित लोगों के लिए है जो पूरी तरह से जीवंत रहना चाहते हैं बिलकुल जीवंत अपने अस्तित्व के हर आयाम में जीवंत अगर ऐसा नहीं होता तो जिन्दगी आपको अलग अलग तरीकों से तकलीफ देगी चाहे आप कुछ भी ठीक करें कोई फर्क नहीं पड़ता चाहे आप अपनी आर्थिक स्तिती ठीक करें चाहे अपने आपने अपने रिष्टों का इंशॉरंस कराया हो वैसे भी इंशॉरंस वाले रिष्टे हमेशा परिशानी ही देते हैं जिन्दगी में चाहे आप जो भी ठीक करें जिन्दगी कष्ट ही देगी क्योंकि आप आधे जीवित हैं तो संसार में ये विचार हटाना होगा कि आध्यात में मरते हुए लोगों के लिए हैं ये जीवित लोगों के लिए हैं कोई मर नहीं रहा है सब जी रहे हैं आप या तो शरीर के साथ जी सकते हैं या इसके बिना सच में या तो उसके साथ जीया जा सकता है जो आपने धर्ती से पाया है या उसके बिना पर आप जिन्दध ही रहते हैं तो धर्ती पर कोई मर नहीं रहा, सभी जी रहे हैं कुछ लोग धर्ती मां से लिया कर्ज लोटानी की तेयारी कर रहे हैं और कुछ लोग उसे कुछ समय तक रखने की कोशिश कर रहे हैं पर आपको क्या पता कि उसे कब वापस ले लेंगी तो अभी सबसे जरूरी है कि सभी के जीवन में ये संभावना लाने के लिए हम अपने समाज में एक मददगार वातावरण बनाएं जिसमें हम रहते हैं दुनिया के इस हिस्से में आध्यात्म के फैलने का कारण ये है कि हमने ऐसी परिस्थितियां बनाई जहां सभी अपनी मर्जी से कुछ भी कर सकें आपको ये समझना होगा कि सिर्फ यही वो संस्कृति है जिसने स्वतंत्रता और मुक्ति को जीवन का सबसे बड़ा लक्ष माना है जो भारत में पैदा हुए हैं उनका लक्ष मुक्ति है भगवान नहीं स्वर्ग नहीं आपका लक्ष मुक्ति है आज कल हम ऐसी बातें कर रहे हैं जैसे स्वतंत्रता और मुक्ति का विचार कहीं और से आया है पर ऐसा नहीं है हजारों सालों से हमने इसे अपने जीवन का सबसे उचा लक्ष माना है भगवान महतुपूर नहीं है वे सिर्फ एक माध्यम है आपकी मुक्ति महतुपूर है है ना आपको हमेशा ये बताया गया है भगवान के साथ या उनके बिना कि आप वहाँ पहुँचें पून स्वतंत्रता की स्थिती में पहुँचना ही सबसे महतुपूर बात है ये तभी संभव हो सका, क्यूंकि हम जीवन के हर पहलू में, आसपास के हर पहलू में आजादी लाए यानि लोग अपनी मर्जी से चीज़ें करके भी समाज में रह सकते थे भारत के किसान अपने हल की पूजा कर सकते थे, ये ठीक है यहां के लोहार अपने औजार की पूजा कर सकते हैं, ये ठीक है आप माँ को प्यार करते हैं, अपनी माँ की पूजा कर सकते हैं, ये भी ठीक है जो अपनी पत्नी या बच्चों को चाहते हैं, वे अपनी पत्नी या बच्चों की पूजा कर सकते हैं, वो भी ठीक है आप माली हैं और आपको पेड़ पसंद हैं, आप पेड़ों की पूजा कर सकते हैं, वो भी ठीक है या आपको कोई देवी देवता पसंद नहीं, आप अपने देवी देवता खुद बना सकते हैं, कोई इसे गलत नहीं मानता भारत के समाज में कभी किसी को विधर भी नहीं माना जाता था आस्तेक नास्तेक पूजा करने वाले साप, गाए, हाथी, बंदर, पहाड, पेर, नदियां जिसकी भी उन्होंने पूजा की या पूजा नहीं भी की उन सभी को इस समाज में आजादी से जीने की और अपने विचार, अपने भाव और अपने जीवन का अनुभव बाटने की आजादी थी जब ऐसा माहौल बनाया जाएगा तब ही आध्यात्मिक विकास होगा तो अगर हमारे विचारों में, भावनाओं में, खुद को प्रकट करने के तरीके में और संबंधों में आजादी का भाव और ऐसी इच्छा नहीं है तो कोई आध्यात्मिक प्रक्रिया नहीं हो सकती लोग अपनी चेतना की खोज नहीं कर पाएंगे और उन्हें हमेशा मौजूदा किताब के नियमों के अनुसार ही जीना होगा तो इस देश में ये बनाए रखना बहुत अधिक सरूरी है कि सभी आजादी से और अपनी मर्जी से चीजें करते हुए भी सभी के साथ रह पाएं आपने दूसरे विश्वयोद के हिमलर का नान सुना है वो हिटलर का एक हिटमैन था तो हिमलर एक छिपने की जगा पर गया जहां हिटलर के आठ हम शकल थे आठ लोग जो बिलकुर हिटलर जैसे थे उन्हें हिटलर जैसा बरताव करने की ट्रेनिंग मिली थी हर तरह से उन्होंने उनसे कहा मेरे पास कुछ अच्छी और कुछ बुरी खाबर है उनसे हिटलर जैसा व्यवहार करना ज़रूरी था ताकि उनकी आदत पड़े तो उन्होंने उन्हें सलाम करके कहा उन्होंने कहा फूरर्स कुछ अच्छी और कुछ बुरी खबर है वो बोले ठीक है पहले अच्छी खबर तब उसने कहा हमारे हिटलर अभी भी जीवित है ये अच्छी खबर है वो बोले बहुत अच्छा बुरी खबर क्या है तब उसने कहा हमारे हिटलर की बाईं आँख फूट चुकी है ठीक है तो आपके आस्पास जो होता है वो आपके साथ भी होगा आप उससे बच नहीं सकते आपके आस्पास ये जो भारत को होता है वो सभी भारतियों को भी होगा तो हमें राजनीती कारणों से ही नहीं, आध्यात्मी कारणों से भी अपने आसपास मददगार माहौल बनाना होगा जाजने अपने याजना होगा के अपने आसपास मददगार माहौल बनाना ही नहीं, आसमें आसपास मालना होगार बनाना हो रirement zu चे जपने वे पर शब विये नहीं, या भ